हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक बार मेरे चैनल में। तो आज हम फिर से वही पुराना टॉपिक यानी intramuscular injection के बारे में बात करेंगे। देखो यार, इस चैनल का और intramuscular injection का नाता इस तरह से है जैसे चोली और दामन का रिश्ता होता है। मैं चाहकर भी तुम्हारे लिए कोई और टॉपिक पे बात नहीं कर सकता, जैसे एटसेट्रा एटसेट्रा। एनीवेज, अब आगे बात कर लेते हैं intramuscular injection के बारे में कंटिन्यू। देखो यार, intramuscular injection जो होता है वो एक intramuscular injection होता है जो कि आईएम भी कहते हैं उसको। तो इस intramuscular injection को परफॉर्म करने के लिए आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना होगा,
जैसे कि आप एक मेल या फीमेल रजिस्टर्ड nurse हों, या आप कोई बैचलर मेडिकल डिग्री होल्डर हो सकते हैं, या फिर आप कोई एक फिजिशियन भी हो सकते हैं, या फिर आप जनरल कोर्सेज जैसे एएनएम या जीएनएम वाले भी हो सकते हैं। याद रहे, मैंने कभी भी झोला छाप डॉक्टरों की बात नहीं की है मेरे चैनल पर।
तो अब हम बात करेंगे intramuscular injection के बारे में। जब भी आप intramuscular injection लगाते हैं तो आपको एक पट में चार हिस्से जो है डिवाइड करने हैं। उसके बाद 90 डिग्रीज के एंगल पर सीधे needle को जो है प्रिक कर दीजिए। उसके बाद आपको थोड़ा सा पुल बैक करना है। इसके बाद उस injection को जब तक वो खत्म नहीं होता तब तक स्लोली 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 उसको पुश करते जाइए। इसी तरह से हमने अपनी वीडियो कंप्लीट की। आपने इस वीडियो को देखते हुए कंप्लीट किया और मैंने इस वीडियो को बनाते हुए और ये बोलते हुए कंप्लीट किया कि मैंने ये injection वीडियो कंप्लीट कर लिया। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, share कर दीजिए और कमेंट कर दीजिए। दोस्तों, इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो। तो दोस्तों, जाते जाते इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए, अगर नए हैं तो बिल्कुल सब्सक्राइब कीजिए। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।